बिहार में छपरा लोकसभा सीट पर 20 मई को मतदान हुआ और वही मतदान होने के बाद जिस तरीके का हिंसा का मामला सामने आया, जिसके बाद एसआईटी की टीम को गठित किया गया और वहीं गठित करने के बाद राबड़ी आवास पर पहुंचकर उन लोगों ने जांच पड़ताल किया, जिसमें एक राबड़ी देवी के बॉडीगार्ड को सस्पेंड कर दिया गया था, लेकिन अब वहीं एक और बड़ा एक्शन लिया गया है। दरअसल आपको बताते चले कि राबड़ी देवी के दूसरे बॉडीगार्ड आफ्ताब आलम को भी सस्पेंड कर दिया गया है। वो रोहिणी आचार्य के साथ सारण लोकसभा सीट पर मतदान के दिन दिखे हैं, जिसके बाद अब राबड़ी देवी के दूसरे बॉडीगार्ड को भी सस्पेंड कर दिया गया है। यह सूचना मिली थी कि और भी कुछ लापरवाही हुई है, जिसके बाद एसआईटी ने टीम गठित कर जांच पड़ताल किया और उस जांच पड़ताल में यह साबित हुआ कि आ, सच में उनके दूसरे बॉडीगार्ड भी उस दिन गलत तरीके से, किसी को कुछ पता नहीं था, लेकिन इसके बावजूद भी वह उस दिन सारण लोकसभा सीट पर रोहिणी आचार्य के साथ दिखे हैं और उनका एक वीडियो भी काफ़ी तेज़ी से सोशल मीडिया पर वायरल हुआ है और वहीं उस वीडियो का जांच पड़ताल किया गया और, और वहीं उस वीडियो को सही पाए जाने पर अब राबड़ी देवी के दूसरे बॉडीगार्ड को भी निलंबित कर दिया गया है। यह एक और बड़ा एक्शन लिया गया है। बाकी सब कुछ इस वीडियो में विस्तार से बताते हैं। बिहार के छपरा लोकसभा सीट पर वोटिंग के दिन हुई हिंसा के मामले में एक और एक्शन हुआ है। अब इस मामले में आरजेडी सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव की पत्नी एवं पूर्व मुख्यमंत्री राबड़ी देवी की सुरक्षा में तैनात एक और सिपाही को निलंबित कर दिया गया है। निलंबित सिपाही पर 20 मई को सारण लोकसभा सीट पर मतदान के दौरान आरजेडी प्रत्याशी रोहिणी आचार्य के साथ घूमने का आरोप है, जिसका वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हुआ था। वीडियो की जांच के बाद वैशाली जिला एसपी ने निलंबन की कार्रवाई की है। वहीं निलंबित सिपाही का नाम आफ्ताब आलम है, जो वैशाली जिला बल में तैनात है। आफ्ताब की ड्यूटी पूर्व सीएम राबड़ी देवी की सुरक्षा में लगाई गई थी, मगर छपरा में वोटिंग के दौरान वह रोहिणी आचार्य के साथ नजर आया। वीडियो वायरल होने के बाद एसपी ने मामले की जांच कराई, सही पाए जाने पर सिपाही के खिलाफ कार्रवाई की। और वहीं जानकारी के अनुसार 20 मई को सारण लोकसभा चुनाव हो रहा था। इसी दौरान पूर्व मुख्यमंत्री राबड़ी देवी के अंगरक्षक के रूप में तैनात रहे सिपाही को लालू प्रसाद यादव के बेटी के साथ एक मतदान केंद्र पर देखा गया, जिसके बाद पूरे मामले के जांच पड़ताल के लिए एक एसआईटी का गठन किया गया था, जो पूरे मामले की जांच पड़ताल करने पूर्व मुख्यमंत्री के आवास पर जांच करने पहुंची। उसके बाद सिपाही को निलंबित किया गया।
उधर इस मामले में वैशाली जिला बल के सिपाही आफ्ताब आलम, जिन्हें पूर्व मुख्यमंत्री श्रीमती राबड़ी देवी के अंगरक्षक के रूप में प्रतिनियुक्ति किया गया था, उनका व्हाट्सएप के माध्यम से एक फोटो वीडियो सारण जिला में होने का वायरल हो रहा है, जो कि जांच उपरांत सही पाया गया। उक्त सिपाही का बिना आदेश के सारण जिला में उपस्थित रहना उनके कर्तव्य के प्रति लापरवाही, आदेश उल्लंघन एवं अयोग्य पुलिसकर्मी होने का परिचायक है। उक्त आरोप में सिपाही 108 आफ्ताब आलम को तत्काल प्रभाव से निलंबित किया जाता है। तो जैसा कि सारण लोकसभा सीट पर जिस दिन मतदान था, यानी कि 20 मई को मतदान हुआ है और वहीं मतदान होने के बाद जिस तरीके का मामला सामने आया उसमें बड़ी लापरवाही भी देखने को मिल रही है और रोहिणी आचार्य अपनी माता यानी कि राबड़ी देवी के बॉडीगार्ड के साथ वह दिखी है, जिसके बाद उन पर कार्रवाई हुई। इन दोनों बॉडीगार्ड को अब निलंबित कर दिया गया है क्योंकि गैर तरीके से वह उस दिन रोहिणी आचार्य के साथ दिखे हैं। बाकी इस खबर में बस इतना ही। ऐसे ही तमाम खबरों के लिए बने रहे हमारे साथ और देखते रहे First Bihar Jharkhand. अगर आप ये वीडियो हमारे फेसबुक पेज पर देख रहे हैं तो हमारे पेज को फॉलो करें और अगर यही वीडियो हमारे यूट्यूब चैनल पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।
पनोरमा ग्रुप, जो सोचता है वो करता है। आपके अपने सपनों का आशियाना।
ये लो मुंह मीठा करो, आज मैंने अपना जॉब छोड़ दिया, अब हम पूर्णिया वापस जाएंगे।
जॉब छोड़ दिया है? मतलब ये घर कैसे चलेगा, हम करेंगे क्या और माँ बाबूजी क्या बोलेंगे?
इसलिए मैं एक और मिठाई का डब्बा लाया, अपने बिजनेस के लिए लोन अप्रूव हो गया।
अरे लोन अप्रूव हो गया वो तो ठीक है, लेकिन पूर्णिया में हम रहेंगे कहाँ? अपना घर भी तो नहीं है वहाँ।
इसलिए तो एक और मिठाई का डब्बा अलग से लाया हूं। हमने पूर्णिया में घर ले लिया है, पूर्णिया के ई होम्स पैनोरमा में।
पूर्णिया में पैनोरमा ग्रुप लेकर आए हैं ई होम्स पैनोरमा, बड़ा घर, आलीशान जिंदगी और अत्याधुनिक सुविधाओं के संग।
अरे अरे अब क्यों मुंह मीठा करवा रही हो?
क्योंकि हम घर वापसी जो कर रहे हैं।
घर वापसी की खुशी पूर्णिया में ई होम्स पैनोरमा के संग। E Homes Panorama, luxurious lifestyle redefined.